Hello everyone and welcome to Engineers Wallah. CBT one complete हो चुका है, अब बारी है सीबीटी टू की। सीबीटी टू में आपको बेसिक क्या-क्या पता होना चाहिए, कौन-कौन से बेसिक एसेंशियल मटेरियल आपके पास में होने चाहिए, कैसे आपको तैयारी करनी है, रोड मैप क्या होना चाहिए, कितने टाइम आप लोगों को मिलेगा सीबीटी टू एग्जाम के लिए और इसमें किस टाइप के क्वेश्चंस आपके पूछे जाते हैं, लास्ट ईयर के जो क्वेश्चन थे वो किस प्रकार से थे, इन सभी चीजों का जिक्र इस वीडियो के अंदर मैं करूंगा। शुरू से लेकर लास्ट तक देखिएगा ताकि एक ही वीडियो में आप लोगों को सीबीटी टू के बारे में कंप्लीट डिटेल मिल सके। चलिए बिना देरी के शुरू करते हैं। सबसे पहले आप लोगों को सीबीटी टू एग्जाम के लिए टोटल 45 से 60 दिन मिलेंगे, यानी कि लगभग डेढ़ से दो महीना मिलेगा अभी से, जब आपकी रिस्पॉन्स की आ जाएगी उसके बाद से। अब अगली बात यह आती है कि बेसिक डिटेल जो आप लोगों को पता होनी चाहिए सीबीटी टू के बारे में वो कुछ इस तरीके से है कि ये एग्जाम आपका हिंदी और इंग्लिश दोनों लैंग्वेज में आपको देखने को मिलेगा, जैसा सीबीटी वन में था। दूसरा नंबर ऑफ क्वेश्चन यहाँ पे टोटल हंड्रेड क्वेश्चंस मिलेंगे और एक क्वेश्चन यहाँ पे तीन नंबर का होगा, तो टोटल मार्क्स आपके हो गए three hundred. Time duration same CBT one की तरह दो घंटे ही मिलेंगे, लेकिन यहाँ पे नॉन टेक्निकल का कोई भी क्वेश्चन नहीं होगा। टोटली ये सौ क्वेश्चन आपके टेक्निकल पार्ट से रहेंगे, सिविल के लिए सिविल से, इलेक्ट्रिकल वाले स्टूडेंट के लिए इलेक्ट्रिकल सब्जेक्ट से और मैकेनिकल के और मैकेनिकल वाले स्टूडेंट के लिए मैकेनिकल वाले सब्जेक्ट से। हंड्रेड क्वेश्चन टोटल के टोटल आपके टेक्निकल सब्जेक्ट से रहेंगे। यहाँ पे जो नेगेटिव मार्किंग है वो वन थर्ड की नेगेटिव मार्किंग रहेगी, ठीक है, यानी कि गलत होने पर, एक क्वेश्चन गलत होने पर आपका सही मार्क्स में से एक नंबर कटेगा। इसका मतलब होता है वन थर्ड, क्योंकि एक क्वेश्चन तीन नंबर का है तो थ्री इंटू वन थर्ड करेंगे तो वापस से एक नंबर आ जाएगा। नेक्स्ट पे बात कर लेते हैं कट ऑफ किस चीज के ऊपर डिपेंड करेगी और किस चीज के ऊपर एक्चुअली डिपेंड करती है। ओवरऑल कट ऑफ की बात करें या सीबीटी वन कट ऑफ की बात करें, दोनों के ऊपर ही हम लोग बात कर रहे हैं। मेन चीज कि कितने नंबर ऑफ कैंडिडेट अपीयर हुए हैं आपके एग्जाम के अंदर, उसके ऊपर डिपेंड करती है। नॉर्मलाइजेशन, जो आपका शिफ्ट का डिफिकल्टी लेवल होता है, कोई शिफ्ट आपकी डिफिकल्ट आ जाती है, कोई आसान, कोई मॉडरेट, इजी, इस तरीके से आती है। तो उसमें अलग-अलग शिफ्ट में जो भी डिफिकल्टी लेवल था उसके अकॉर्डिंग नॉर्मलाइजेशन किया जाता है, उसके आधार पर कट ऑफ बनती है। और नंबर ऑफ वैकेंसीज, किसी भी एग्जाम बोर्ड ने कितने नंबर ऑफ वैकेंसीज रिलीज करी थी या कितने नंबर ऑफ वैकेंसीज को अनाउंस किया था उसके आधार पर भी डिपेंड करता है। Level of the difficulty of the question, और क्वेश्चन का लेवल कितना डिफिकल्ट था उसके ऊपर भी डिपेंड करता है। And finally candidate average score, और जो कैंडिडेट है उनका एवरेज स्कोर कितना आ रहा है, इन सभी बातों के ऊपर आपकी कट ऑफ डिपेंड करती है। जैसे अगर हम लोग एक लास्ट ईयर की सीबीटी वन की कट ऑफ के ऊपर नजर डालें तो अनरिजर्व कैटेगरी के लिए ये जो कट ऑफ थी हाईएस्ट कट ऑफ थी, और ये कट ऑफ थी आप लोगों की वन जीरो एट, ठीक है। और फिर धीरे धीरे अगर आप देखेंगे ईडब्ल्यूएस के लिए 98.9 यानी कि ऑलमोस्ट 99 थी, ओबीसी के लिए 106 थी, एसटी के लिए 87, एससी के लिए 89 थी। और आपके पास जो हैंडीकैप्ड होते हैं अलग-अलग कैटेगरी के लिए, तो जो आप लोगों के हैंडीकैप के अंदर 84 कट ऑफ थी, और जो आप लोगों के हियरिंग हैंडीकैप जो होते हैं उनके लिए 56 थी। सेम ऐसी अदर पीडब्ल्यूडी के लिए 40 कट ऑफ थी। इस तरीके से टोटल कट ऑफ थी आपकी सीबीटी वन की लास्ट ईयर। साथ में यहाँ पे कितने कैंडिडेट अवेलेबल थे वो भी आप लोगों को टोटल दिखाया गया है कि दस हजार एक सौ चौवन कट, जो स्टूडेंट थे उनके अकॉर्डिंग ये कैंडिडेट अवेलेबल लिस्ट है आप लोगों की। सेम टू सेम अगर मैं सीबीटी टू और सीबीटी वन की जो फाइनल कट ऑफ थी, देखो जब भी कभी सीबीटी टू और जब भी कभी कट ऑफ बनती, एक लिस्ट बनती है सेलेक्टेड स्टूडेंट की, तो वो सीबीटी वन और सीबीटी टू दोनों के मार्क्स के ऊपर बनती है, यानी कि टोटल सीबीटी वन के 200 और सीबीटी टू के 300, यानी कि टोटल 500 में से आपकी कट ऑफ बनेगी। तो लास्ट ईयर अनरिजर्व कैटेगरी के लिए civil engineering के लिए हम लोग बात कर रहे हैं, कट ऑफ थी 346.73, ओबीसी के लिए थी 339.94, ईडब्ल्यूएस के लिए 338.17, एससी के लिए 311.65 एंड एसटी के लिए 313.86। ये टोटल 500 में है। आउट ऑफ 500 आप लोगों के हम लोग बात कर रहे हैं। अब ये CPWD, MES, BRO, CWC and Farakka dam, सबसे कम जो आप लोगों को कट ऑफ दिखाई दे रही है वो यहाँ पे आप देखेंगे बीआरओ की है जो कि 299.96 है, वो भी एसटी कैटेगरी के लिए। यहां भी आपको कम से कम 325.96 नंबर चाहिए थे अगर आप लोग अनरिजर्व कैटेगरी से हैं, तो ये आपकी ओवरऑल कट ऑफ थी। अच्छा, ये जो कट ऑफ थी इसको लेकर के अगर मैं आप लोगों से थोड़ा सा जिक्र करता हूं तो देखिए आपका जो टोटल पेपर रहेगा, टोटल पेपर जो था सीबीटी टू का, देखिए सीबीटी वन में आपकी कट ऑफ कितनी रही, मैं सबसे पहले अनरिजर्व कैटेगरी के लिए बात करूंगा तो ये कट ऑफ थी आपकी 108 सीबीटी वन की। सीबीटी टू की कट ऑफ कितनी थी, तो सीबीटी टू की जो कट ऑफ थी ये थी आपके पास में कितनी, ये लगभग मान लीजिए चलिए आप 238 के समथिंग कट ऑफ रहेगी, तभी जाके आप 108 प्लस 238 को आप ऐड करेंगे तो ऑलमोस्ट ऑलमोस्ट आपके पास ये छह हो गया, ये चार और ये तीन, 346 आपकी इस तरीके से कट ऑफ हमें देखने को मिलेगी। तो ये आपकी ओवरऑल कट ऑफ रही सीबीटी टू के अंदर। अब मैं बात करता हूं कि सिलेबस क्या था आप लोगों का और सीबीटी टू का लास्ट ईयर और इस बार क्या सिलेबस रहेगा। सिलेबस में कोई नई कोई खास चीज नहीं है, वही सेम सब्जेक्ट आप लोगों को पढ़ने जो आपने सीबीटी वन में पढ़े थे, जैसे कि BMC and CT, surveying, soil mechanics, irrigation and hydrology, RCC, estimate costing and valuation, fluid mechanics, hydraulic machine and OCF, environment engineering, steel structure, structure analysis, highway के अंदर रेलवे, एयरपोर्ट इंजीनियरिंग और आपका रेलवे भी रहेगा, एयरपोर्ट भी रहेगा, डॉक हार्बर भी रहेंगे, ये सभी इसके अंदर इंक्लूड रहेगा। CPM PERT and strength of material, ये कुछ सब्जेक्ट की लिस्ट है जो आप लोगों से एग्जाम में पूछी जाएगी। तो अलग से कोई सिलेबस नहीं है, जो सीबीटी वन में आपको बता दिया गया वही सिलेबस आपको फॉलो करना होगा, ठीक है। अब हम लोग ये बात भी कर लेते हैं कि लास्ट ईयर कौन से ऐसे सब्जेक्ट थे जिन्होंने हाईली वेटेज को मेंटेन किया। देखिए अगर मैं एक छोटा सा डिस्कशन आपके साथ करूं तो आपको कितने मार्क्स सही करने होते हैं जब आप लास्ट ईयर जितने स्टूडेंट ने क्वालिफाई किया। मैंने आपको बोला कि टोटल आपका 500 मार्क्स का पेपर होगा, जिनमें से जो कट ऑफ थी वो थी 346 कट ऑफ में एक एवरेज मान के चल रहा हूं राउंड फिगर में 346 आपकी कट ऑफ थी। अब 346 में से सीबीटी वन की जो कट ऑफ रही वो थी आप लोगों की 108, ठीक है। और सीबीटी टू की जो कट ऑफ थी ये थी आप लोगों की लगभग मान के चलते हैं हम लोग, ये मैं सीपीडब्ल्यूडी के लिए जनरल कैटेगरी के लिए हाईएस्ट कंडीशन में बात कर रहा हूं, ठीक है। ये कट ऑफ थी आप लोगों की 238, ठीक है, इस तरीके से।
अगर इसको मैं ऑलमोस्ट एक राउंड फिगर में मैं इसको 240 मान के चलता हूं तो आपको पता है कि एक क्वेश्चन जो था वो आपका तीन नंबर का था, थ्री मार्क्स का। तो अगर एक क्वेश्चन थ्री मार्क्स का था तो टोटल अगर आपके पास 240 मार्क्स मान लीजिए कट ऑफ गई है सीबीटी टू की, एक एवरेज लेके चल रहा हूं मैं, तो आप लोग इसको थ्री से डिवाइड करिए तो ऑलमोस्ट आपको 80 क्वेश्चंस सही करने हैं। कितने क्वेश्चंस सही करने हैं? 80 क्वेश्चंस। कितने में से? आउट ऑफ 100। तो ये एक बड़ा चैलेंज हो जाता है, मतलब आपको गलती के चांसेस ना के बराबर हैं। आपको बहुत अच्छे तरीके से तैयारी करनी होगी, हर एक चीज को फोकस करना पड़ेगा। आपको ये बात समझ में आई होगी कि सीबीटी वन में आप जितना बढ़िया स्कोर कर लोगे आपको उतना अच्छा डिपार्टमेंट मिलेगा। सीबीटी वन में जितना स्कोर कर लोगे, लेकिन सीबीटी टू में आप लोग बहुत ज्यादा स्कोर नहीं कर पाओगे, क्योंकि कट ऑफ ही अगर आप देखोगे तो सीपीडब्ल्यूडी की कट ऑफ आपकी कब मिलेगी आपको, जब आप 80 से 85 क्वेश्चन सही करेंगे। और देखो जो कट ऑफ होती है ना वो बहुत बड़ा चेंज नहीं दिखने को मिलता, वहां पे पांच या दस नंबर का एवरेज एक चेंज देखने को मिलता है हर साल की कट ऑफ के अंदर। तो इस बार भी ऐसा नहीं होगा कि पचास नंबर का डिफरेंस आ जाएगा, ज्यादा से ज्यादा दस या बारह नंबर का डिफरेंस ऊपर नीचे हो जाता है, ठीक है। तो यहां पे एक क्वेश्चन तीन नंबर का है और आपको कम से कम 80 से पिचासी क्वेश्चन सही करने पड़ेंगे, तब जाके आप सीबीटी टू को क्वालिफाई कर पाएंगे, ठीक है बात। तो यहां पे अगर आप देखेंगे बीएमसी सिटी से 16 क्वेश्चन पूछे गए, सर्वेइंग से 12 क्वेश्चन, सॉइल मैकेनिक्स से 11 क्वेश्चन, इरिगेशन हाइड्रोलॉजी से 10 क्वेश्चन, आरसीसी से 10 क्वेश्चन, एस्टिमेशन कॉस्टिंग से 9 और फ्लूइड मैकेनिक्स से 13। इस तरीके से 81 क्वेश्चंस बनते हैं। और भी बाकी सब्जेक्ट के क्वेश्चन थे लेकिन वो थोड़े कम मेंटेन कर रहे थे अपना वेटेज, लेकिन ये 81 क्वेश्चंस हाईली वेटेज वाले सब्जेक्ट से देखने को मिले। अगर इनको आपने स्ट्रॉन्ग किया होता, लास्ट ईयर की मैं बात करूं, तो आपके मार्क्स अच्छे बन सकते थे। लेकिन इसका मतलब ये नहीं कि बाकी सब्जेक्ट को हमें पढ़ना नहीं है। एक बार इसके बाद एक चीज के ऊपर नजर डालते हैं कि लास्ट ईयर का जो पेपर था सीबीटी टू, या फिर कहूं इस बार जो आपको पेपर प्रिपेयर करना है उसके लिए आप लोगों को क्या-क्या पता होना चाहिए। तो आपको कौन-कौन से टाइप के क्वेश्चंस आपको एग्जाम में देखने को मिलेंगे। तो सबसे पहले आपको डेटा बेस्ड क्वेश्चन देखने को मिलेंगे एग्जाम के अंदर। दूसरा डायरेक्ट डेटाबेस, मतलब डायरेक्ट डेटा पूछ लिया, जैसे आईएस कोड का डेटा, ऐसे भी क्वेश्चन होंगे जो कि आसान क्वेश्चन की कैटेगरी में आते हैं। दूसरा स्टेटमेंट बेस्ड क्वेश्चन कि इनमें से कौन सा करेक्ट या इनकरेक्ट स्टेटमेंट है, या कौन से कितने स्टेटमेंट करेक्ट है, वन टू और थ्री करेक्ट है, वन और टू करेक्ट है, इस तरीके के क्वेश्चंस। तीसरा है न्यूमेरिकल बेस्ड, आपको न्यूमेरिकल बेस्ड क्वेश्चंस मिलेंगे जहां पे डेटा आपको दिया होगा, फॉर्मूला अप्लाई करके आंसर निकालना होगा। असर्शन और रीजन के क्वेश्चंस आपको देखने को मिलेंगे, ट्रू एंड फॉल्स के क्वेश्चन देखने को मिलेंगे और लास्ट में मैच द कॉलम। तो इतने टाइप के क्वेश्चंस आप लोगों को तैयार करने होंगे सीबीटी टू को क्लियर करने के लिए। मैं आपको एक रफ आइडिया और साथ में एग्जैक्ट क्वेश्चंस के साथ दिखाता हूं कि सीबीटी टू में लास्ट ईयर जब ये पेपर हुआ था तो कौन-कौन से क्वेश्चन आपको देखने को मिले थे। इस तरीके की एक पीडीएफ मेरे पास में, हमारे पास में इन टोटल 100 क्वेश्चन जो कि सीबीटी टू में आप लोगों से पूछे गए, वो आपके लिए मैं आप लोगों को मेरे official Telegram channel Devesh sir pw पे प्रोवाइड कराऊंगा, तो आप मेरे साथ यहाँ पे कनेक्ट भी कर सकते हैं, ठीक है। ये मेरा ऑफिशियल टेलीग्राम चैनल है, यहाँ पे आप मेरे साथ कनेक्ट कीजिएगा। मैं आपको फिर ये पीडीएफ भी आप लोगों को प्रोवाइड करवा दिया जाएगा, जिसमें टोटल 100 क्वेश्चन है लास्ट ईयर सीबीटी टू के विद करेक्ट सॉल्यूशन।
एक एक करके समझाता हूं। जैसे मैंने शुरू में आपको कहा कि ये एक डेटा बेस्ड क्वेश्चन है, देखिए ध्यान से, ये डेटा बेस्ड क्वेश्चन है आप लोगों का जो डायरेक्टली सीबीटी 2 के अंदर पूछा गया आरसीसी से। तो आप लोग इसको डायरेक्ट अगर याद है आईएस कोड के थ्रू आप इसको आसानी से सॉल्व कर लोगे। नेक्स्ट जो क्वेश्चन है <clears throat> ये आप देख सकते हैं, यहां पे आप लोगों से पूछा गया इनकरेक्ट स्टेटमेंट। जैसे मैंने आपको बताया अभी करेक्ट इनकरेक्ट स्टेटमेंट वाले क्वेश्चन आप लोगों से पूछेंगे। ये भी सीबीटी 2 का लास्ट ईयर का क्वेश्चन है, लास्ट ईयर का, ठीक है। ये भी आपका स्टेटमेंट बेस्ड क्वेश्चन आ गया आपका। तो एक डेटा बेस्ड हो गया, एक स्टेटमेंट बेस्ड। नेक्स्ट मैंने आपको बताया था न्यूमेरिकल अप्रोच। जैसे ये क्वेश्चन आप लोगों को बता रखा है, जो सीपी, जो आपका सब्जेक्ट होता है एस्टिमेशन एंड कॉस्टिंग से, तो ये आपका न्यूमेरिकल बेस्ड सब्जेक्ट आ गया। यहां से आपसे न्यूमेरिकल, ये भी आपका लास्ट ईयर सीबीटी 2 का ही क्वेश्चन है। इन सारी क्वेश्चंस की डिटेल विद सॉल्यूशन मैं आपको प्रोवाइड करा दूंगा ऑफिशियल टेलीग्राम चैनल पे। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं। यहां पे आप देखिए क्या लिखा हुआ है, ये आपका असर्शन और रीजन का क्वेश्चन आ गया। तो असर्शन रीजन भी लास्ट ईयर पूछा गया सीबीटी 2 के अंदर। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, ये आपके स्टेटमेंट कौन सा ट्रू है, देखो ट्रू एंड फॉल्स वाला स्टेटमेंट आपका आ गया, ठीक है। ये वाला क्वेश्चन भी अभी बताया था। लास्ट में आपका मैच द कॉलम का क्वेश्चन। तो जैसा मैंने अभी आप लोगों को बताया कि इतने टाइप के क्वेश्चंस आपको मिलेंगे, direct data based, statement based, numerical, assertion reason, true and false, match the column, इतने टाइप के क्वेश्चन आपके लास्ट ईयर पूछे गए थे। मैं वापस से एक बार दिखा देता हूं। This is direct data based, उसके बाद में नेक्स्ट आप लोगों का स्टेटमेंट वाला क्वेश्चन, फिर आप लोगों का न्यूमेरिकल, देन असर्शन रीजन के question, true and false statement के क्वेश्चंस, उसके बाद मैच द कॉलम के क्वेश्चंस, ये आपके क्वेश्चन थे। अब नेक्स्ट पॉइंट कि एग्जाम को क्लियर करना है तो विच मटेरियल, या आप लोगों के पास कौन-कौन से ऐसे मटेरियल है जो होने ही चाहिए। उनकी लिस्ट में सबसे पहले अगर हम देखेंगे ध्यान से <clears throat> तो सीबीटी 2 का क्वेश्चन पेपर आप लोगों के पास विद सॉल्यूशन होना ही चाहिए। और ये विद सॉल्यूशन आपको कहां मिलेगा, मेरे official Telegram channel Devesh sir PW पे मिल जाएगा। दूसरा, ईएससी के प्रीलिम्स क्वेश्चन आपके पास में होने ही चाहिए। तीसरा, स्टेट इंजीनियरिंग के असिस्टेंट इंजीनियर एग्जाम के क्वेश्चन पेपर विद सॉल्यूशन आपके पास होने चाहिए। डिटेल्ड नोट्स और शॉर्ट नोट दोनों होने चाहिए। शॉर्ट नोट आपको क्विक रिवीजन में मदद करेंगे। अब बहुत सारे ऐसे सब्जेक्ट जो आप सीबीटी 1 में तैयार नहीं कर पाए उनको आप तैयार करना पड़ेगा, तो उसके लिए डिटेल्ड नोट्स भी आपके पास होने चाहिए। लास्ट में है आपका मॉक टेस्ट। <clears throat> तो ये एसेंशियल ऐसी चीजें हैं जो आपके पास होनी चाहिए, आपको प्रैक्टिस पे ज्यादा ध्यान देना होगा। अब आगे बात कर लेते हैं कि आपके पास अभी क्या स्ट्रेटेजी आपको लेके चलनी चाहिए। <clears throat> पहली बात तो स्टार्ट, कब से स्टार्ट करें सर? तो स्टार्ट करिए आफ्टर, आफ्टर रिस्पॉन्स की। जब रिस्पॉन्स की आपकी आ जाएगी, ठीक है, जब आपकी रिस्पॉन्स की आ जाएगी सीबीटी 1 की, तब से आप लोग तैयारी शुरू करना। रीजन मैं आपको बताता हूं, कॉन्फिडेंस आएगा बढ़िया। <clears throat> कॉन्फिडेंस नहीं आता अगर आप जब तक ये रिस्पॉन्स की नहीं आती ना, तब तक उतना अच्छा कॉन्फिडेंस नहीं बन पाता। इस वजह से मैंने आपको कह रहा हूं। दूसरी बात यह है कि क्वेश्चन प्रैक्टिस पे ज्यादा फोकस करना है, <clears throat> ठीक है, क्वेश्चन प्रैक्टिस पे ज्यादा फोकस करना है रादर देन थ्योरी बहुत ज्यादा पढ़ने के। मैंने आपको बता तो दिया ये कौन-कौन से टाइप के क्वेश्चंस आप लोगों को करने हैं। अभी देखिए, अगर मैं आपसे कहूं तो आप लोगों की जो थ्योरी होगी, थ्योरी वाला जो पार्ट है, या फिर आप लोगों की सब्जेक्ट नॉलेज, जो आपकी सब्जेक्ट नॉलेज होती है, जब आपने सीबीटी 1 की तैयारी करी होगी तो सब्जेक्ट नॉलेज, ठीक है, सब्जेक्ट नॉलेज जो होगी वो आपकी लगभग लगभग 60 टू 70 परसेंट तो हो गई होगी। अभी आपको जो मेन फोकस करना है वो फोकस किसके ऊपर करना होगा? अभी जो मेन फोकस करना है वो आपको करना है टाइम के ऊपर। दूसरा, एक्यूरेसी बहुत जरूरी है। जैसे मैंने आपको बताया 80 क्वेश्चन सही करने होंगे, 100 में से कम से कम बताया मैंने लास्ट ईयर, इस बार तो और ज्यादा करने होंगे। तो ये एक्यूरेसी आप लोगों की बहुत ज्यादा आवश्यक है। और सबसे लास्ट में एक और इंपॉर्टेंट चीज <clears throat> वो होती है आप लोगों के पास में कि पेशेंस, धैर्य, जिसको मैं कहूंगा धैर्य बहुत ज्यादा आवश्यक है। क्योंकि धैर्य इसलिए क्योंकि सीबीटी 2 के लिए बहुत ज्यादा घबराहट होगी आपके, आप लोगों के मन में, इसीलिए बहुत ज्यादा आवश्यक है ये। तीन चीजों की आवश्यकता है, कौन-कौन से टाइप के क्वेश्चंस आएंगे, कौन-कौन सी एसेंशियल चीजों की आवश्यकता होगी, मैंने आप लोगों को सब कुछ बताया है। अब मेन मुद्दा, आप मेरे ऑफिशियल टेलीग्राम चैनल पे कनेक्ट रहना, मैं यहाँ पे बहुत सारी मीटिंग्स भी लेता हूँ रिगार्डिंग सीबीटी 2, सीबीटी 1 भी मैंने बहुत सारी मीटिंग्स ली थी। आप मेरे साथ ऑफिशियल टेलीग्राम चैनल पे कनेक्टेड रहिएगा, ठीक है, ताकि आपको फायदा मिल सके। अब बहुत सारे स्टूडेंट के मन में आता होगा सर इसको हम लोग कैसे करें, क्वेश्चन, नए क्वेश्चंस भी बनेंगे, उनकी प्रैक्टिस कैसे करेंगे, ईएससी प्रीलिम्स के क्वेश्चन कैसे करेंगे। तो आप लोगों के लिए एक pw ने या Engineers Wallah की टीम ने एक बैच हम लोगों ने आप, हम, आप लोग, आप लोगों के लिए डिजाइन किया है, जिसका नाम है चैन SSC JE 2024 CBT 2 बैच, तीनों ही ब्रांचेस के लिए, जिसकी प्राइस सिर्फ और सिर्फ 499 रुपीज है। बहुत ही कम प्राइस में आप लोगों को मिलेगा। इसमें आप लोगों को live doubt solution, 1000 plus practice question, जो कि नए क्वेश्चंस भी होंगे, ईएससी गेट के भी कुछ अच्छे क्वेश्चंस होंगे। देन इसके बाद लेक्चर पैनल आप लोगों को मिल जाएगा, लाइव लेक्चर मिलेंगे आप लोगों को, हर एक लेक्चर इसका लाइव होगा, आपको डाउट इंजन मिलेगा 24/7 और लेक्चर भी आप लोगों को प्रोवाइड कराया जाएगा इंग्लिश के अंदर, यानी कि हिंदी और इंग्लिश दोनों लैंग्वेज के अंदर आपकी क्वेश्चंस, हर एक क्वेश्चन आपका हिंदी और इंग्लिश दोनों के अंदर रहेगा। नेक्स्ट आप लोगों का कौन से सब्जेक्ट कब से शुरू होने वाले हैं, इसका आप स्क्रीनशॉट भी ले सकते हैं। सिविल, इलेक्ट्रिकल, मैकेनिकल तीनों ही ब्रांचेस के अंदर और नॉन टेक के अंदर। नॉन टेक आप लोगों को क्यों बताया जा रहा है एडवांस में, ताकि आपकी कैलकुलेशन अप्रोच को बहुत अच्छा किया जा सके। और लास्ट में अगर आप ध्यान से देखेंगे तो SSC JE CBT 2 के लिए टेस्ट सीरीज भी है और इसका प्राइस सिर्फ और सिर्फ 99 है। टेस्ट सीरीज में आप लोगों को 20 टेस्ट मिलेंगे, 12 सब्जेक्ट वाइज और 8 एफएलटी टेस्ट मिलेंगे। डिटेल्ड सॉल्यूशन होगा विद आंसर की। लेटेस्ट पैटर्न के आधार पर इनको डिजाइन किया गया है। टेस्ट का ड्यूरेशन रियल Exam Pattern पे पूरी तरीके से आधारित होगा और ये हिंदी इंग्लिश दोनों लैंग्वेज के अंदर देखने को मिलेगा। तो मेरे पूरी उम्मीद है कि सीबीटी 2 के लिए क्या एसेंशियल चीजें पता होनी चाहिए, रिक्वायरमेंट क्या है, एग्जाम की कट ऑफ किस चीज के ऊपर आधारित होती है, सीबीटी 2 के लिए कौन-कौन से क्वेश्चन टाइप के क्वेश्चंस आपके पूछे जाते हैं, एग्जाम्पल के मदद से मैंने आपको बताए, ऐसे एसेंशियल मटेरियल जो आप लोगों के पास होनी चाहिए सीबीटी 2 के लिए, और साथ में कौन सा ऐसा कोर्स है जो आप लोगों की बहुत अच्छी मदद कर सकता है, मैंने सब कुछ बताया। आप मेरे official Telegram channel Devesh sir PW पे कनेक्ट कर सकते हैं regarding the guidance and motivational session, जिनसे कि आप लोगों को एक अच्छा खासा एक मोटिवेशन मिलेगा, एक एनर्जी बनी रहेगी और 45 से 60 दिन तक आप लोग एक सही डायरेक्शन में चल पाएंगे। आई होप कि आप लोगों ने इसको बहुत अच्छे से देखा होगा वीडियो को। इस वीडियो के कमेंट बॉक्स में आप लोग SSC JE 2024 टारगेट के लिए बहुत सुंदर सा एक हार्ट जरूर बनाइएगा। मिलेंगे एक और सुंदर वीडियो के अंदर। Till then take care, thank you so much.